Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 4 जनवरी 2024 और 4 जनवरी 2024 से रिलेटेड करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी करंट अफेयर्स में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जामों में आप करंट अफेयर्स से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप का क्वेश्चन का आंसर बहुत इजीली दे पाएंगे। तो चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं।
आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, 100 अरब डॉलर की संपत्ति वाली दुनिया की पहली महिला कौन बनी है? Who has become the first woman in the world to have a net worth of 100 billion dollars? First option है इंदिरा नूई, सेकेंड ऑप्शन है ओपरा विनफ्रे, थर्ड ऑप्शन है सुसान वोजस्की या फोर्थ ऑप्शन है फ्रांसुआ माइज। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, 100 अरब डॉलर की संपत्ति वाली दुनिया की पहली महिला कौन बनी है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D, Francoise Maze बनी है। ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं।
दिसंबर 2023 में फ्रांस की फ्रांसुआ बेटनकार्ट माइज विश्व की पहली महिला बन गई हैं जिसके पास 100 अरब डॉलर की संपत्ति है। ब्लूमबर्ग के आंकड़ों के अनुसार फ्रांसुआ बेटनकार्ट माइज की कुल संपत्ति 100.1 अरब डॉलर पहुंच गई। फ्रांसुआ माइज दुनिया की सबसे बड़ी कॉस्मेटिक कंपनी लॉरियल की होल्डिंग कंपनी टीथाइस की चेयरपर्सन और लॉरियल ग्रुप के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की वाइस चेयरपर्सन है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किसको सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है? Who has been named as the chairman of the sixteenth Finance Commission? First option है जयदेव शर्मा को, सेकेंड ऑप्शन है किशोर कुमार को, थर्ड ऑप्शन है अरविंद पनगड़िया को या फोर्थ ऑप्शन है जगदीश माकन को। बताइएगा दोस्तों किसको सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number C, Arvind Panagariya ji को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। केंद्र सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष अरविंद पनगड़िया को बनाया है। इसके साथ ही ऋत्विक रंजन पांडे को सोलहवें वित्त आयोग का सचिव बनाया गया। नोटिफिकेशन में कहा गया कि आयोग के दूसरे सदस्यों के नामों की घोषणा शीघ्र ही की जाएगी। अरविंद पनगड़िया जनवरी 2015 से अगस्त 2017 तक नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष रह चुकी हैं। इसके साथ पिछले दिनों जी ट्वेंटी मीटिंग के दौरान उन्होंने भारत के शेरपा के रूप में काम किया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास डेजर्ट साइक्लोन 2024 का आयोजन किया गया है? Military exercise desert cyclone 2024 has been organised between India and which country? First option है थाईलैंड, सेकंड ऑप्शन है यूएई, थर्ड ऑप्शन है बांग्लादेश, फोर्थ ऑप्शन है श्रीलंका। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास डेजर्ट साइक्लोन 2024 का आयोजन किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, यूएई देश के बीच। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारत और संयुक्त अरब अमीरात की सेनाओं के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास डेजर्ट साइक्लोन 2024 2 जनवरी से 15 जनवरी 2024 तक राजस्थान के थार रेगिस्तान में आयोजित किया जाएगा। डेजर्ट साइक्लोन का उद्देश्य शहरी परिचालन में सर्वोत्तम प्रथाओं को सीखना और साझा करना है। इस सैन्य अभ्यास का मकसद रक्षा क्षेत्र के द्विपक्षीय सहयोग के संभावित क्षेत्रों में रक्षा उपकरणों का उत्पादन और विकास, सशस्त्र बलों का संयुक्त अभ्यास, विशेष रूप से नौसेना अभ्यास, रणनीति और सिद्धांतों पर जानकारी साझा करना आदि शामिल है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस देश ने मेंगजियांग नामक अत्याधुनिक महासागर ड्रिलिंग जहाज का अनावरण किया है? Which country has unveiled a state of the art ocean drilling ship named Mengjiang? First option है अमेरिका, सेकंड ऑप्शन है भारत, थर्ड ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया या फोर्थ ऑप्शन है चीन।
बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, चीन देश ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। चीन ने वैज्ञानिक अन्वेषण में एक महत्वपूर्ण क्षण का संकेत देते हुए अपना अभूतपूर्व महासागर ड्रिलिंग पोत मेकजियांग पेश किया है। चीन भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा 150 अनुसंधान संस्थानों और कंपनियों के सहयोग से विकसित इस जहाज को चीनी भाषा में ड्रीम नाम दिया गया है, जो इसके महत्वाकांक्षी मिशन को दर्शाता है। मैकजियांग का लक्ष्य पृथ्वी की परत में प्रवेश करना और मेंटल के रहस्यों को समझना है, जो इस अज्ञात क्षेत्र में मानवता के उद्घाटन प्रयास को चिन्हित करता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस राज्य में भारत के पहले पनडुब्बी पर्यटन का अनावरण किया गया है? In which state has India's first submarine tourism been unveiled? First option है गुजरात, सेकंड ऑप्शन है महाराष्ट्र, थर्ड ऑप्शन है केरल, फोर्थ ऑप्शन है आंध्र प्रदेश। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, किस राज्य में भारत के पहले पनडुब्बी पर्यटन का अनावरण किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, गुजरात राज्य में। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। गुजरात सरकार मझगांव डॉक लिमिटेड एमडीएल के सहयोग से भारत का पहला पनडुब्बी पर्यटन उद्यम शुरू करके पर्यटन उद्योग में लहरें पैदा करने के लिए तैयार है। इस महत्वाकांक्षी परियोजना का उद्देश्य बेट द्वारका के आसपास के मंत्रमुग्ध समुद्री जीवन का पता लगाना है, जो द्वारका शहर के तट पर एक पवित्र द्वीप है, जो हिंदू धर्म के भीतर पौराणिक महत्व से भरा हुआ है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पीएसयू में पारदर्शी भर्ती के लिए सार्वजनिक उद्यम चयन और भर्ती बोर्ड का उद्घाटन किया है? The chief minister of which state has inaugurated the public enterprise selection and recruitment board for transparent recruitment in PSU. First option है कर्नाटक, सेकंड ऑप्शन है हरियाणा, थर्ड ऑप्शन है राजस्थान या फोर्थ ऑप्शन है केरल।
जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, केरल राज्य के मुख्यमंत्री ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को देखते हैं। केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने हाल ही में केरल सार्वजनिक उद्यम चयन और भर्ती बोर्ड का उद्घाटन किया, जो सार्वजनिक क्षेत्र इकाइयों की भर्ती प्रक्रियाओं में पारदर्शिता और दक्षता बढ़ाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। वेलियाम्बलम में स्थित यह प्रतिष्ठान राज्य संचालित संस्थानों के भीतर सक्षम उम्मीदवारों की पहचान करने और उन्हें नियुक्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए तैयार है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, किस आईपीएस अधिकारी ने अग्निशमन सेवा और नागरिक सुरक्षा के महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है? Which IPS officer has taken charge as the Director General of Fire Services and Civil Defense? First option है विजयकांत, सेकंड ऑप्शन है राजीव कुमार, थर्ड ऑप्शन है विपिन कुमार या फोर्थ ऑप्शन है विवेक श्रीवास्तव। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, किस आईपीएस अधिकारी ने अग्निशमन सेवा और नागरिक सुरक्षा के महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number D, Vivek Srivastava ji ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। केंद्र सरकार ने उन्नीस सौ नवासी बैच के आईपीएस अधिकारी विवेक श्रीवास्तव को अग्निशमन सेवा नागरिक सुरक्षा के लिए महानिदेशक के रूप में भी नियुक्त किया है। वे 30 जून 2025 तक इस पद पर बने रहेंगे। वह गुजरात कैडर के उन्नीस सौ नवासी बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किसने एडमिरल्स अपोल्टेस के नए डिजाइन का अनावरण किया है? Who has unveiled the new design of Admiral Apollonius? First option है भारतीय नौसेना ने, सेकेंड ऑप्शन है भारतीय वायुसेना ने, थर्ड ऑप्शन है भारतीय थल सेना ने या फोर्थ ऑप्शन है डीआरडीओ ने।
बताइएगा friends, who has unveiled the new design of Admiral Apollonius?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय वायुसेना। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारतीय नौसेना ने आज एडमिरलों की स्कंद पट्टिकाओं के नए डिजाइन का अनावरण किया। भारतीय नौसेना ने बताया कि नई स्कंद पट्टिका इस महीने की शुरुआत में सिंधु दुर्ग में नौसेना दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दी गई घोषणा के अनुरूप है। भारतीय नौसेना का कहना है कि स्कंद पट्टिका के नए डिजाइन में अष्टकोट नौसेना के ध्वज से लिया गया है। यह छत्रपति शिवाजी महाराज की राजमुद्रा से प्रेरित है और समृद्ध समुद्री विरासत का वास्तविक प्रतिबिंब है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, विश्व अंतर्मुखी दिवस मनाया जाता है। World introvert day is celebrated. First option है एक जनवरी को, सेकेंड ऑप्शन है दो जनवरी को, थर्ड ऑप्शन है तीन जनवरी को या फोर्थ ऑप्शन है चार जनवरी को। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, विश्व अंतर्मुखी दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, दो जनवरी को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। विश्व अंतर्मुखी दिवस दो जनवरी को मनाया जाता है। दुनिया भर के अंतर्मुखी लोग अपना दिन पिछले वर्ष के उत्सवों के ठीक बाद और नए साल के जश्न के एक दिन बाद मना सकते हैं। अंतर्मुखी दिवस एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस है जो गलत समझे जाने वाले अल्पसंख्यकों यानी ऐसे लोगों का जश्न मनाना है जो कम अभिव्यंजक हैं और सामाजिक रूप से अजीब हैं। इसके अलावा इस दिन पार्टी कैंसिल करने और पार्टी आयोजित न करने का ट्रेड भी चलन है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस देश द्वारा तलाई और नासिर क्रूज मिसाइलों का अनावरण किया गया है? Talai and Nasir cruise missile have been unveiled by which country? First option है पाकिस्तान, सेकंड ऑप्शन है इंडिया, थर्ड ऑप्शन है ईरान, फोर्थ ऑप्शन है इराक। बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, ईरान देश द्वारा। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। ईरान की नौसेना ने हाल ही में अपने शस्त्रागार में तलाई और नासिर नामक दो घरेलू निर्मित परिष्कृत क्रूज मिसाइलों को शामिल किया है। अपनी रक्षा क्षमताओं को बढ़ाने के हिस्से के रूप में ईरान ने अपने नौसैनिक बलों में क्रमशः 1000 किलोमीटर और 100 किलोमीटर से अधिक की रेंज वाली उन्नत तलाई और नासिर क्रूज मिसाइलों को शामिल करने की घोषणा की है। यह ईरान और पश्चिमी शक्तियों के बीच बढ़ते तनाव के बीच आया है। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। क्लास मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स एग्जाम के नजरिए से, तो इसके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंटों को आप लोग अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।